दोस्तों NEET, J-Main और CUT के तयारी कर रहे हैं चात्रों के लिए बहुत ही अच्छी ख़बर है बहुत ही अच्छी ख़बर आई है गुड निव्ज आई है NEET, J-Main और CUT के तयारी करने वाले बच्चों के लिए दोस्तों आपको पता होगा कि UPC के एक्जाम जो होता है उसमें वार्षिक शिडूल आता है यानि एन्वल शिडूल आता है यारी 2023 में, 2024 में, 25 में, 24 में, IES का कब एक्जाम होगा एक साल पहले ही बच्चों को बता दिया जाता है लेकिन नेशनल टेस्टिंग एजनसी से ऐसा कोई शिडूल नहीं बनता था लेकिन अब 2024 में election है, मोदी जी का election है, यानि परधान मंतरी के election है अब तो जेनरल elections इसको बोलते हैं, लेकिन मैं मोदी जी का नाम बोल दे रहा हूँ कि लोगों को पता चले है कि परधान मंतरी का election है 2024 में तो 2024 में election होगा, तो 2023 यानि अगले साल बहुत जादा आपको तबदिली देखने को मिलेगा बहुत जादा अच्छी अच्छी चीज़े, student के लिए, public के लिए, बहुत सारे चीज़े आपको अच्छी मिलेगी वैसे पूरी साल आये, पूरी पांच साल आये तो अच्छी बात है, लेकि कोई बात नहीं, चलो एक साल पहले भी आजाती है तो अच्छी बात है तो CUT और JMAIN और NEET के लिए, बच्चों के लिए खुशकबर ये है कि अब NTA ने दो कमीटी बनाई है क्या कमीटी बनाई है? दो कमीटी बनाई है, अब दोनों कमीटी में पहला कमीटी का काम होगा कि वार्शिक शिडूल जारी करना यानि Annual Schedule Examination का जारी करना, NEET का कब एक्जाम होगा अगले साल, JMAIN का कब होगा, CUT का कब होगा इसके लिए एक कमीटी गठित की गई है, और एक सल पहले ही हर बच्चों को अगाह किया जाएगा, बताय जाएगा, इनफॉर्म किया जाएगा, शेयर किया जाएगा कि अगले साल का EXAM का DATE कब है इससे बच्चों को फायदा ये होगा कि एक्जाम से पहले पूरी सिलेबस को अच्छी तरह के तैयारी कर ले तो बच्चों के लिए सुईधा होगा कि हर बार बच्चे यूटूब पे ज्यादा समय और फेस्बुक पे इंस्ट्रागराम पे और यहां वहां खुशते रहते हैं कि कहां मिल जाए कि नीट का एक्जाम अगले साल कब होगा, जेई मेन का एक्जाम कब होगा, सियुटी का अगले साल कब होगा, जेई मेन का एक्जाम अगले साल कब होगा, और फूरी पकी खबार एक साल पहले ही जारी कर दी जाएगी, यह पहली कमिटी के गठित की उगोई है, जक्दीश कुमार जो है, यूजी सीके चेर मेन है, जो की जेणियो के विसीत है पहले उन्होंने बताया मीडिया से बात करते हुए और आप देख सकते हैं लाइब हिंदुस्तान पर आप जाकर देख सकते हैं वहीं से मैंने ये नियूज को लिया है वहाँ पर जगदीश कुमार जी ने कहा कि हमने दो कमिटी गठित की है एक तो शिडूल बनायागा कि कब एक्जाम होगा जे नीट और सीउटी का और भी बहुत सरे एक्जाम का और दूसरा कमिटी है कि सीउटी पिछले साल बहुत जादा गड़बड हुआ लास्ट ये जो ए तो एधर उदर बहुत सरे सेंट्र वी दिमाग खराब कर दिये थे दिमाग का दखाई बना दिये थे बाच्चों का गार्जियन परेशां थे बच्छे परेशान थे ने नाम खराब हो रहा था एक ती के तो NTA ने एक committee schedule के लिए बनाया है, दूसरा committee बनाया है कि जो exam center पड़ेगा, उसकी पूरी तरीके से, अच्छी तरीके से तहकीकात कर लेंगे, test कर लेंगे, कि exam center वो सही है की नहीं, एक दो बार mock test वहाँ पे लेके चेक कर लेंगे, कि यहाँ पे जो भी infrastructure है, चाहे नेट का हो computer का हो, mouse का हो, keyboard का हो, कहीं mouse काम नहीं करता, कहीं keyboard काम नहीं करता, कहीं computer काम नहीं करता, कहीं पे क्या होता है कि monitor बार बार बंद हो जाती, ऐसी समस्याओ का सामना कराना पड़ा है NTA को last साल, तो last year से इन्होंने सीख ली है, दो committee बना दिया है, एक schedule बनाएगी, दूसरा exam center क तो तहकीकात के रहेगी कि कौन से exam center NTA के standard के हिसाब से सही है, कौन से exam center बेकार है, तो बेकार वालों को नहीं दी जाएगी, अच्छे वाला exam center को आपको दी जाएगी, दो committee report एक दो week में आपको submit करने वाली है, उसके बाद आपको ये पता चल जाएगा कि NEET का कब exam होगा, JMAIN का कब exam होगा, CUT का कब exam होगा, आपको पता ही है कि National Testing Agency बहुत सरे exam लेती है, साइने की स्कूल का exam लेती है, JMAIN होगा, NET होगा, CUT होगा, JNUET होगा, DUET, UGCNet, CSIRNet, GPAT, CMAT, IGNU का MBA, IGNU का PhD, IIFT, NCHM, Hotel Management का JEE, और Agriculture Research, ये सारे exam center लेती है, तो अब कोई किसी के exam से clash नहीं करेगा, जैसे board का exam clash कर जाते थे, और practical exam clash कर जाते थे, तो board CBAC का, ICAC board का, UPBR board से लेकर जितने भी exam से सब को NTA study करेगी, और किसी exam से किसी और exam का clash नहीं होगा, यानि किसी बच्चों को कोई exam पर इच्छा छोड़ने के जरूरत नहीं होगी, और कोई Twitter पे trend कराने के जरूरत करने के जरूरत नहीं होगे, इस हिसाब से NTA आपको schedule बनाएगा, तो कितनी अच्छी खुशकवरी है और एक सल पहले पता चल जाएगा, तो तयारी करने में असानी होगी, और 2023 में इसलिए ये लागू करना जरूरी है, क्योंकि 24 में election है, election से पहले बच्चों को दिखाना ह है कि CUT के एक्जाम तो हमने लागू किया, लेकिन अच्छे तरीके से लागू किया हो सकता है, election पे इसका कुछ, कुछ, पॉइंट, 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 जिरो, जिरो, वन परसेंट का भी फर्क पढ़ता होगा, तो कुछ तो पढ़ेगा, नाम तो खराब होगा, बच् करवाने के कोशिश करेंगे, तो शिडू контons में पता चल जाएगा कि दू बार जो होगा, वो किस किस महीने में होगा, अपरील में होगा, जून में होगा, यह जुलाई में होगा, यह शिडूल आ जाएगा तो पता कल जाएगा, लेकिन यूजिसी के अध्यक्षन मेंकि하기 हर करना है एक बार जब हम तारीकों की उपलाब्दा के आधार पर टाइम शिरूल तयार कर लेंगे तो नीड़ने लिया जाएगा और NTA के एक वरिष्ट अधिकारी ने बदाया है कि हम परिच्छा का पैटर्न में बदलाव यह स्यूटी के छात्रों को दिये जाना विकल्प के स मत में कोई नीड़ने नहीं लिये गया है जैसे कि स्यूटी में बहुत सारे आप्शन दिये गये थे लास्ट इयर इस साल वैसा कुछ भी नहीं किया गया है कि इस बार कुछ बदला होगा वरिष्ट अधिकारी ने कहा कि हमारी नाम को पब्लिश मत किजिएगा लेकिन जैसे पिछले साल हुआ था स्यूटी यूजी पीजे के एक्जाम उसी तरह अगले साल भी होगा लेकिन दो बार करवाने के कोशिश की जा रही है और शीडूल बनाने के कोशिश की जा रही है और एक्जाम सेंटर पर जो भी इंफराइस्ट्रक्चर है कीबोर्ड है माउस है मॉन अगले साल से कुछ अच्छा होने वाला है student के लिए तो मुझे उमीद है कि वीडियो पसंद है यूगी तो like किजेगा चलाए पर नहों तो subscribe किजेगा इस वीडियो के बारे में इस policy के बारे में UGC के आपके बारे में क्या रहा है आपकी मन की राया कमेंट बॉक्स में बताए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक यो take good care of yourself जै हिंद जै भारत